यात्रा उनलाइन ना CEO औने होल टाइम डिरेक्टर धुरू शुरूंगी जोड़ाया चे धुरू सर वेरी वेरी गुड आफ्टरनोन और स्वागत आपका CNBC बजार में सर सबसे पहले बस यही जाना चाहेंगे बहुत अच्छा क्वाटर रहा है खास करके यह जो Q3 का टाइम ह वो सब का भी टाइम रहता है और कहां से आपको अच्छी ग्रोथ आती हुई दीखी सबसे पहले बस यहीं जाना चाहेंगे जी नमस्ते और बहुत-बहुत धन्यवाद मुझे अपने शोग पे लाने के लिए आपने जैसे बताया हमारे लिए काफी अच्छा क्वाटर रहा बिजनस में काफी बढ़ोता हुआ जो ग्रोथ आई वो ग्रोथ कंजूमर पार्ट पे जादा थी कॉपरेट ट्रावल और बिजनस ट्रावल के लिए ऑक्टोबर नवेंबर डिसेंबर का क्वाटर थोड़ा स्लो रहता है तो यह जो ग्रोथ आप देख रहे हैं यह कंजूम ट्रावल पे तो उसका काफी स्ट्रॉंग मोमेंटम है इस समय जो इस कोर्टर में भी और आगे भी देखने को मिल रहा है सर आपने जो कंजूमर ट्रावल की बात की बस एक चीज़ यही जानना चाहूंगा कि कि यहां पर आपको ट्रेंड अभी क्यू थी में इवन क्यू फोर में और ओन्वर्ड्स कौन से ज़्यादा देखने को मिल रहा है डॉमेस्टिक ट्रावल यहां पर ज़्यादा हो रहा है इंटरनेस्टिक ट्रावल की और ज़्यादा जुका हो रहा है किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें देखने को मिल रहा है international की भी अच्छी demand है पर domestic की strong demand तो बहुत ही strong है अभी जैसे आपने बताया corporate में थोड़ा muted रहा है तो corporate में अभी यहां से आप आगे कोई नई strategy प्लान कर रहे हैं आगे वाले आने quarters पे यहां पर कोई growth strategy यहां पर अगर आप प्लान कर रहे हैं अगर आप corporate पर देखें October, November, December छुटियों की वज़े से क्योंकि इतनी छुटियां होती है उस period में corporate travel कम रहता है पर जैसे अगर आप देखें January onwards corporate travel में again दुबारा काफी strong momentum है काफी नए customer wins भी हुए है पिछले quarter में भी अगर आप देखें तो 26 नए customers जिनको almost 220 करोड का सालाना business है वो customers हमने win की है तो corporate में तो काफी strong momentum है corporate में हो यह रहा है कि जादा से जादा companies अभी अपने आपको digitize करना चाह रहे हैं वो technology solutions adopt करना चाह रही है तो हम market leaders है business travel technology के लिए तो इसलिए हमें काफी strong momentum देखने को मतरा corporate travel में भी वो तुसरब एक seasonality का issue था October, November, December के quarter में पर otherwise corporate travel में भी काफी अच्छी demand है मार्जिन को लेकर सर एक चीज़ समझना चाहेंगे देखे quarter on quarter improvement अच्छे रहे है लेकिन 3.7% का margin के आपके industry के लिए और आपके लिए का comfortable level पर है या थोड़ा higher end पर कोई ऐसी range जो आप target लेके चल रहे है कि हमें margin हमारा इतना लेके जाना है अगर उसके बारे में कुछ पता पाए So margin आप जैसे देखेंगे scale बढ़ते जाएगा तो margin अपने आप improve ओड़ती जाएगी अगर मैं operating margin की तरफ बात करूँ जो adjusted EBITDA हम report करते है आज की rate में adjusted EBITDA margin करीबं 10% के करीब है और हमारा endeavor तीन साल के अंदर यह है कि यह 10% का number 20 के पास होना चाहिए तो margin में आप continuously improvement देखेंगे क्योंकि यह एक technology business है सो जैसे जैसे scale बढ़ता जाता है उसकी operating leverage काफी high रहती है जी सर एक debt की उपर आपने update दिया है कि Q3 में आपका 51% debt अभी यहाँ से reduce हुआ है आगे चलकर अभी क्या debt पे हम किस level पे है और क्या strategy रहेगी आपको ए further reduction के लिए जी हमारा इन अबर तो यह रहेगा कि debt को और करीबन 50% के करीब reduce करें अगले quarter से दो quarter के अंदर ताकि debt का जो net level हमारा रह जाएगा वो 40 से 50 करोड की range में debt का net level रह जाएगा वो एक minimum level है जो हम maintain करेंगे पर debt को उस level तक हम नीचे ले जाएंगे जी सर एक और चीज़ यह भी जाना चाहूंगा कि जैसे अभी आपने सरुवात में बताया कि जो domestic travel का पूरा sector है वो यहां से अच्छा ग्रो करते हुए दिखरा है तो यह segment में market share बढ़ाने के लिए आप कोई नए product लेकर आ रहे हैं कोई नई services आप अगर launch करने वाले होगे उसका कोई update हमें दे पाए जी बिलकुल तो अगर आप जैसे देखें नई-नई destinations है religious travel एक काफी strong theme emerge हो रही है religious travel हमेशा से हिंदुस्तान में strong रहा है pilgrimage travel पर वो organized sector में कम था जादा से जादा वो unorganized sector में हुआ करता था पर अगर पिछले मैं कुछ महीनों का trend देखूं तो religious destinations की demand भी organized sector में बढ़ती जा रही है वहाँ पे infrastructure भी काफी improve हुआ है चाहे आप ऐश्नदेवी की बात करें चाहे आप तिरुपती की बात करें चाहे आप अयोध्या में अभी जो देख रहा है हम सब वारनसी इन सब जगाओं में infrastructure improve होने की वज़ा से जो traveler है वो एक जादा evolved traveler भी इन चीदों को इन destinations पे जा रहे हैं तो उसकी वज़ा से हमें देखने को में लग रहा है कि जादा strong demand आ रही है और उसके basis पे हम नए products create कर रहे हैं नए packages create कर रहे हैं इन areas में नए अच्छे hotels curate करके उनको अपने platform पे ला रहे हैं तो मुझे ये लग रहा है कि आज की date में तो कि अगले एक इतनों साल के लिए एक काफी strong theme रहेगी जिसमें अभी छोटी एक baseline से काफी growth होगी जी तो देखे अच्छी बात है कि यहां पर जिस तरीके से यह travel बढ़ रहा है लेकिन एक चीज यही इसी question को थोड़ा एक्टेंड करके यह भी पूछना चाहूँगा कि यह pilgrimage travel के अंदर हमें बहुत ही अच्छा एक उचाल देखने को मिल रहा है पीछले 5-6 महीने की बात कर लेकिन उसके अलावा एक ट्रेंड थोड़ा सा जो नेचर ट्रावेल वाला भी एक सेग्मेंट है जहां पर अच्छा ट्रेक्शन देखने को मिल रहा है क्योंकि अभी लोगों की लाइफ भी बहुत सारी हेक्टिक हो गई है और लोग चाहते हैं कि वीकेंड में थोड़ा च लेकिने रहते हैं वो तो अज घुमने के लिए बहुत ही आइडियल माने जाते है ये टाइम पर जी आपने मिलकुल सही परमाया अगर आप देखें हो क्या रहा है इस्पेश्टी कोविट के बाद से यह कोविट के दौरान और उसके बाद से शुरू हुआ कि लोग जादा से जादा activities और experience देखने लगे अब ये नहीं है कि सिरब आपको एक destination जाना है अब आप एक destination पहुँचेंगे वहाँ आप अलग अलग चीज़े करेंगे चाहे आप कोई soft adventure activity करेंगे चाहे zip lining हो गई थोड़ा सा trekking हो गई थोड़ा rafting हो गई या आप जैसे आपने बताया nature people wildlife reserve जाएंगे या किसी अच्छे एक resort में रहेंगे या home stay में रहेंगे लोग अलग अलग चीज़ों को ढूंड रहे हैं मैं इसको एक तरह से especially younger population में कहूंगा कि instagram moment हो गया ये कि आपने वापस आके post कर रहे हैं अगर आप post कर रहे हैं तो आप कुछ अच्छा और कुछ अलग पोस्ट करना चाहेंगे आप वही चीज़ पोस्ट नहीं करना चाहेंगे जो सौ और लोगों ने पोस्ट कर रहे हैं तो उसकी वज़ए से adventure travel soft adventure travel खासता और पे nature इन चीज़ों को भी काफी बड़ोता मिलाए और ये पिछले डेड़ दो साल से theme चल रही है जी सर एक आखरी सवाल आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि जैसे आपने presentation में काया कि 70% जो ticketing हो रही है वो online हो रही है इसमें को आप बड़ोतरी देख रहे हैं इसको ज्यादा आप बढ़ाने के लिए कोई अगर कदम अभी उठा रहे हो कि जो को कि online में होता ही है कि आ online हो रही है पर हमने ये भी देखा है कि जो tier 2 market से नए customers आ रहे हैं पहली बार category में जो नए travelers आ रहे हैं वो सब चीज़ें online ही कर रहे हैं especially mobile devices में क्योंकि हुआ क्या है अगर आप covid का दुबारा एक बार example ले उस डेर दो साल के दौरान हमने सब चीज़ें online करी चाहे वो हमने कुछ समान खरीदना था चाहे आपको कुछ reviews पढ़ने थे जो भी आप कर रहे हो वो सब कुछ आप online ही कर रहे हो आपके newspaper भी physically आना बंद हो गया था तो लोग news भी online पढ़ते हैं तो online की adoption जो है वो काफी strong हुई है और जो नए category में लोग आ रहे हैं वो online ही आ रहे हैं तो य मेरे हिसाब से अगर आप इसको देखेंगे आज से 3-4 साल के अंदर यह नंबर 75 और 80% के बीच में आ जाना चाहिए क्योंकि जो नए travel की growth आ रही है नए traveler की growth हा रही है domestic aviation में वो mobile lead आ रही है अच्छी है बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जोड़कर यह सारी डीटेल शेर करने के लिए और आई होप कि अगले quarter में भी हम ऐसे मिल पाएंगे और आपके result के उपर और industry के उपर ऐसे ही बात कर पाएंगे जी बिलकुत धन्यवाद